Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ, Chemistry, Physics और Biology डाउट का सफाया। बस अपने Question ki photo kheencho, उसे क्रॉप करो और उसे सबमिट करो और तीन सेकंड के अंदर उसका video solution पाओ। Classes 6 से 12th से लेके NEET, IIT-JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी 2021 में Bihar board से मैट्रिक या फिर इंटर का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो आपको बता दें कि Bihar board matric और इंटर बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए परीक्षा फॉर्म भरने का डेट जो है बोर्ड के द्वारा जारी कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम परीक्षा फॉर्म भरने से संबंधित सारा जानकारी डिटेल में देने वाले हैं, जैसे कि कितना रुपया लगेगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, किस प्रक्रिया से आप लोगों को फॉर्म भरना होगा, सारा जानकारी आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को देने वाले हैं। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपको बता दें कि इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट का तैयारी करवाया जा रहा है, तो अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि इंटर में 1220, इंटर का अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो 1220 रुपया लगेगा। वहीं पर आप देख सकते हैं कि मैट्रिक में 830 रुपया परीक्षा शुल्क। आपको अगर मैट्रिक का फॉर्म भरना है तो 830 रुपया देना होगा। अब बात करते हैं कि आखिर किस प्रक्रिया से फॉर्म भरना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परीक्षा का आवेदन फॉर्म डाउनलोड कर छात्र छात्राओं को देंगे स्कूल और कॉलेज, यानी कि ऑनलाइन फॉर्म आपको नहीं भरना है। आप अपने कॉलेज या फिर स्कूल जाइएगा, वहाँ पर टीचर के द्वारा आपको एक फॉर्म दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं टीचर जो है वेबसाइट से फॉर्म डाउनलोड करके सभी छात्र को देंगे और आप लोग उसको भर करके, फॉर्म को भर करके फिर आप क्या करेंगे, स्कूल या फिर कॉलेज में आप जमा करेंगे शुल्क के साथ, जितना फी है उसके साथ जमा करेंगे। फिर टीचर के द्वारा ही उसको ऑनलाइन किया जाएगा। तो फॉर्म भरने का तो ये प्रक्रिया है कि फॉर्म आप लोगों को स्कूल और कॉलेज में दिया जाएगा, आप लोग जो है उसको भर के और स्कूल कॉलेज को जमा कर देंगे। आपका फॉर्म जो है स्कूल और कॉलेज के द्वारा ही ऑनलाइन सभी स्टूडेंट का एक साथ किया जाएगा। अब चलिए बात करते हैं कि आखिर कब से कब तक आपका फॉर्म जो है भरा जाएगा। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं क्लियरली जो है यहाँ पर आपको बताया गया है कि मैट्रिक का आवेदन पत्र आज, मैट्रिक का आज से ही मिलना चालू हो जाएगा, इंटर का कल से मिलने लगेगा और इंटर का कल से जो है मिलने लगेगा। और यहाँ अगर देखा जाए तो आप देख सकते हैं कि मैट्रिक का 18 से 27 अगस्त तक परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा। तो आपने डेट समझा मैट्रिक वाले का, आप मैट्रिक का फॉर्म भरना चाहते हैं तो 18 से 27 अगस्त तक अपना फॉर्म भर सकते हैं। वहीं अगर कोई स्टूडेंट इंटरमीडिएट का फॉर्म भरना चाहते हैं तो इंटरमीडिएट का फॉर्म देख सकते हैं कि 19 से 28 अगस्त तक परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा। तो इस तरह से आप लोग अपना फॉर्म क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। अब क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, डॉक्यूमेंट जब आपको टीचर के द्वारा वहाँ फॉर्म दिया जाएगा तो वहाँ पर वो सारा जानकारी बताया जाएगा कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको उसमें देना होगा। आशा करते हैं कि आज का जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और अगर आप लोग बेहतर तैयारी के लिए अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग मोबाइल ऐप जरूर जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। नहीं तो आप लोग प्ले स्टोर पर सर्च कीजिएगा LGR Study app, तो वहाँ भी आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं।